तो दोस्तों आज 8 जनवरी 2023, कल 9 जनवरी मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा मार्केट में काफ़ी गिरावट, काफ़ी करेक्शन देखने को मिला, स्पेशली लास्ट तीन दिन पे। और जहां पे फ्राइडे के दिन NIFTY 50 आके क्लोजिंग दिया था सत्रह हज़ार आठ सौ उनसाठ पॉइंट पे, लगभग 0.74% गिरावट के साथ। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है, और उसके साथ साथ दोस्तों मार्केट का पोजीशन किस तरफ हो सकता है, बियरिश या बुलिश। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर आपका क्या कहना है, आपका क्या राय है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट क्या बुलिश रहेगा, मतलब ऊपर की तरफ मूव करेगा, या बेरिश रहेगा, यानी नीचे की तरफ गिरावट होगा। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सी की फैक्टर जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। अब दोस्तों जैसे कि आपको मालूम है दिसंबर का महीना काफ़ी पहले ही खत्म हो चुका है, तो अभी जनवरी के महीने शुरू हो चुका है और उसके साथ साथ क्वार्टर थ्री का अर्निंग्स भी शुरू हो जाएगा। तो इंडिया का लार्जेस्ट आईटी कंपनी यानी टीसीएस ने कल यानी मंडे के दिन अपना क्वार्टर थ्री रिजल्ट प्रेजेंट करेगा, जिसके ऊपर मतलब निफ्टी का वेटेज बहुत ज़्यादा है। टीसीएस की अगर हम बात करें उसके ठीक कुछ दिन बाद इन्फोसिस, एचसीएल टेक एक ही डे पे जो कि रिजल्ट प्रेजेंट करेगा थर्सडे के दिन, उसके ठीक नेक्स्ट डे मतलब फ्राइडे के दिन विप्रो, मतलब जो टॉप आईटी सेक्टर कंपनीज है अपना अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा अब जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे। साथ ही साथ दोस्तों इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक यानी एचडीएफसी बैंक का भी रिजल्ट आउट होगा सैटरडे के दिन। तो ऑब्वियसली ये सारे जो बड़े कंपनी का स्टॉक्स है ये बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी आपको मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। और उसके साथ साथ और भी कुछ बड़े कंपनीज हैं, ये तो सारे NIFTY 50 का स्टॉक हो गया, उसको छोड़ के देखिए एवेन्यू सुपरमार्ट हो गया, फाइव पैसा कैपिटल हो गया, और भी बहुत सारी कंपनी जैसे कि आदित्य बिरला मनी हो गया, Larsen and Toubro finance holding हो गया। तो ये सारी कंपनीज भी अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। तो दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, क्योंकि अभी सारी कंपनी अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा और जैसे ही मेरे पास ये सारे नोटिस आ जाएगा रिजल्ट, क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, साथ में बहुत सारे कंपनी डिविडेंड भी देगा अपने शेयर होल्डर को, तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। उसके बाद देखिए जो इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन डेटा प्रेजेंट किया जाएगा नेक्स्ट थर्सडे के दिन, मतलब बारह तारीख को। ऑब्वियसली इस बार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि लास्ट मंथ पे मतलब नवंबर का जब डेटा आउट हुआ था दिसंबर के महीने पे, हमने देखा इंडिया का जो सीपीआई इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका था, जो कि आरबीआई का टारगेट था सिक्स परसेंट के नीचे रखना। ऑब्वियसली यहाँ पे सिक्स परसेंट के नीचे आया था फाइव पॉइंट एट एट परसेंट। अब इस बार मतलब दिसंबर का जब सीपीआई इन्फ्लेशन रेट यहाँ पे प्रेजेंट किया जाएगा सेम टू सेम डे पे, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो बारह तारीख थर्सडे के दिन, मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। एक तो उस दिन जो कि इन्फोसिस एचसीएल टेक का रिजल्ट आउट होगा, साथ ही साथ देखिए इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन रेट भी प्रेजेंट किया जाएगा दिसंबर महीने का, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट या एक्सपर्ट का जो एक्सपेक्टेशन है इस बार मतलब दिसंबर महीने पे जो सीपीआई इन्फ्लेशन इंडिया का आ सकता है फाइव पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट के आसपास। अब देखिए मेरे अकॉर्डिंग छः परसेंट के नीचे अगर आ गया ना, आराम से यहाँ पे मार्केट ऊपर की तरफ बुलिश आपको फिर से एक रन देखने को मिल सकता है। इन केस अगर छः परसेंट से ऊपर पहुंच गया तो उस केस में मार्केट के ऊपर थोड़ा बहुत नेगेटिव असर पड़ सकता है। बट इन केस अगर छः परसेंट के नीचे हो गया, मतलब बिलो सिक्स परसेंट आता है, तो उस केस में चाहे नवंबर की जो रेट था उसको बीट करे या ना करे, डजेंट मैटर, मार्केट थोड़ा बहुत यहाँ पे बुल हो सकता है, ठीक है। अब उसके साथ साथ ये भी नहीं, ये तो इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन हो गया सेम डे पे, मतलब हमारे यहाँ पे आफ्टरनून पे ये इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन रेट आउट हो जाएगा।
थोड़ा लेट नाइट पे, जो कि यूएस का भी सेम डे पे मतलब 12 तारीख थर्सडे के दिन सीपीआई इन्फ्लेशन रेट आउट होगा और इसका इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगा नेक्स्ट डे, क्योंकि ऑब्वियसली उस टाइम पे इंडिया मार्केट क्लोज हो जाएगा, तो फ्राइडे के दिन हमें इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। अच्छी बात यह है कि लास्ट टाइम हमने देखा था यूएस के अंदर भी इंडिया की तरह जो सीपीआई इन्फ्लेशन रेट है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका था, लगभग 7.1% के आसपास। अब मोस्ट ऑफ द जो एक्सपर्ट्स या एनालिस्ट का ये एक्सपेक्टेशन है कि इस बार दिसंबर महीने का जब आउट होगा थर्सडे के दिन, जो आ सकता है 6.5 से लेके 7% के बीच में। अगर ऐसा हुआ तो ऑब्वियसली यूएस मार्केट भी पॉजिटिव रिएक्ट करेगा, यानी सीधी सी बात है नेक्स्ट डे हमें काफ़ी अच्छा तेजी भी देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। इनकेस अगर इससे ज़्यादा होता है, मतलब नवंबर महीने पे जितना आया था उसके आसपास या उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, मतलब एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं होता है, तो उस केस में मार्केट थोड़ा बहुत गिरावट भी हो सकता है यूएस के अंदर। ऑब्वियसली उसका इंपैक्ट आपको नेक्स्ट डे इंडियन मार्केट के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो ये सारे तो अच्छी अच्छी अपडेट हो गया, क्योंकि ऑब्वियसली जो एक्सपर्ट या आप बोल सकते हैं एनालिस्ट का कहना है कि इस बार सीपीआई इन्फ्लेशन रेट काफ़ी अच्छा आएगा। बात भैया ये है कि एफआईएस ने लगातार लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमें हमने देखा था बहुत ज़्यादा सेल किया इंडियन मार्केट के अंदर। जैसे कि आप देख सकते हो पूरा एक हफ्ते के भीतर सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ते के अंदर अंदर लगभग 7,800 करोड़ का माल सेल करके निकल गया, जहाँ पे पूरा का पूरा दिसंबर महीने पे हमने देखा था टोटल 14,000 करोड़ का सेल किया था। वही देखिए एक हफ्तों के भीतर 7,800 करोड़ का शेयर सेल करके निकल गया एफआईएस द्वारा। मतलब एफआईएस ने फिर से हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला इंडियन मार्केट के अंदर। फिर से यहाँ पे बाइंग जब आएगा ऑब्वियसली मार्केट के अंदर आपको फिर से रिकवरी देखने को मिल जाएगा। बट उसके अगेंस्ट में, मतलब उसको काउंटर करते हुए डीआईएस डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था लगभग 2,700 करोड़ का जो कि शेयर परचेस किया इंडियन मार्केट में। और लास्ट मंथ की बात करें, मतलब दिसंबर महीने पे, जहाँ पे डीआईएस ने टोटल जो कि शेयर परचेस किया था इंडियन मार्केट में 24,000 करोड़ के आसपास। यानी डीआईएस ने हमने देखा इसको काउंटर करते हुए थोड़ा बहुत यहाँ पे बाइंग भी करे इंडियन मार्केट में, फिर भी जो बाइंग पहले हुआ था मतलब दिसंबर महीने पे उसके अकॉर्डिंग उतना ज़्यादा हमें क्वांटिटी देखने को नहीं मिला। कुछ कुछ टाइम भी हमने देखा ये डीआईएस ने काफ़ी अच्छा सेल भी किया इंडियन मार्केट में। तो ये सारी चीज़ भी आपको दिमाग में जरूर होना चाहिए। बट सबसे अच्छी बात यह है कि फ्राइडे के दिन हमने देखा जहाँ पे लगातार उसके पहले यूएस मार्केट के अंदर भी काफ़ी वॉलिटिलिटी, काफ़ी कमजोरी, गिरावट हमें देखने को मिला। तो लास्ट नाइट फ्राइडे के दिन जो यूएस का मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स, चाहे Dow Jones हो चाहे Nasdaq हो, लगभग दो ढाई परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। जैसे कि आप देख सकते हो सिक्स जैन का अपडेट है जो कि Dow Jones क्लोजिंग दिया था लगभग दो परसेंट ऊपर जाके। तो उसके साथ साथ देखिए Nasdaq, मतलब जिसके अंदर most of the IT sector, tech sector listed है, ये भी लगभग ढाई परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। सिर्फ यही नहीं, एस पी फाइव हंड्रेड की बात करें, ये भी लगभग two point two eight percent ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। अब हो सकता है कि उस टाइम पे इंडियन मार्केट क्लोज हो गया था, तो देखिए उसका इंपैक्ट हमें इंडियन मार्केट में तो नेक्स्ट डे देखने को मिलेगा, बट निफ्टी का जो फ्यूचर है वहाँ पे ऑलरेडी देखने को मिल गया। उसके साथ साथ देखिए यूरोपियन इंडेक्स भी लगभग एक एक परसेंट, डेढ़ डेढ़ परसेंट यहाँ पे आप देख सकते हो, सारे इंडेक्स लगभग एक से डेढ़ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया था फ्राइडे, फ्राइडे नाइट को। अब देखिए निफ्टी फिफ्टी का फ्यूचर जो कि हमने देखा था मार्केट गिरावट होने के साथ साथ अठारह हज़ार के नीचे पहुंच गया था। निफ्टी फिफ्टी तो ऑब्वियसली अठारह हज़ार के काफ़ी नीचे क्लोजिंग दिया था लास्ट डे फ्राइडे के दिन, और उसके साथ साथ निफ्टी फ्यूचर भी काफ़ी नीचे तक आ गया था। और जैसे ही Dow Jones या Nasdaq के अंदर तेजी हुआ लास्ट नाइट निफ्टी का जो फ्यूचर है उसका पोजीशन लगभग ना केवल अठारह हज़ार के ऊपर पहुंचा बल्कि अठारह हज़ार एक सौ के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। और सबसे अच्छी बात यह है कि इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। मतलब जहाँ पे हमने देखा कि Monday Thursday, Monday Tuesday Wednesday Thursday को उठा के देख लीजिए, जो यूएसडी के अगेंस्ट में इंडियन रुपी ट्रेड करा था लगभग eighty two point कभी सेवन कभी एट के आसपास। वही देखिए फ्राइडे नाइट पे यहाँ पे काफ़ी हद तक गिरावट हुआ, इसका मतलब इंडियन करेंसी का जो वैल्यूएशन जो है वो इंक्रीज हुआ 82.275 के आसपास क्लोजिंग दिया इंडियन रुपी। बट साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी भूलना नहीं चाहिए कि ये सारी चीज़ आपको टेम्पोररी देखने को मिला, क्योंकि जब तक ना यहाँ पे रशिया और यूक्रेन के बीच में एकदम पूरी तरह से कोई समझौता हो जाए, मतलब वॉर को ख़त्म करने के लिए या स्टॉप करने के लिए, तब तक दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा कुछ मतलब एक तरफा हल निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल। कुछ दिन पहले भी हमने न्यूज़ में देखा था कि रशिया ने जो ऑफर किया था यूक्रेन को सीज़ फायर का, वो डिनाई कर दिया, मतलब एकदम से बोल सकते हो रिजेक्ट कर दिया यूक्रेन ने, यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने, जेलेंस्की ने। तो ऑब्वियसली जिस वजह से जो ये वॉर चल रहा है लगातार हमें आगे कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। बट अच्छी बात यह भी है कि जो कि कोरोना वायरस बाहर के देशों में बहुत ज़्यादा फैल चुका है, यूएस की बात करें, चाइना की बात करें, हमारे पड़ोसी, बट इंडिया के अंदर अच्छी बात यह है कि उतना ज़्यादा हमें इंक्रीज देखने को नहीं मिला। जैसे कि ये एक महीने का चार्ट है, आप देख सकते हो, कभी 200 250 के आसपास पहुंचता है। इवन लास्ट डे हमने देखा था सैटरडे के दिन लगभग एक करके टोटल न्यू केस जो कि यहाँ पे इन्फॉर्म किया है टोटल इंडिया के अंदर, मतलब बहुत ही कम आप बोल सकते हैं एकदम ना के बराबर। इंडिया का जो टोटल पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग एकदम ही ना के बराबर हमें जो कि कोरोना वायरस का केस इंडिया के अंदर देखने को मिला। ये भी काफ़ी अच्छी अपडेट है। तो ये कुछ ग्लोबल मार्केट का अपडेट, कुछ डोमेस्टिक मार्केट का अपडेट था जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे आपको देखने को मिलेगा। अब चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके हम डिटेल में बात करेंगे कि कल मार्केट का पोजीशन किधर हो सकता है। तो चलिए एकदम सामने मैंने ओपन किया निफ्टी फिफ्टी का लास्ट तीन महीने का कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न, थोड़ा ध्यान से देखना। बट उसके पहले एक छोटा सा बात मैं बोलना चाहूँगा, आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप चाहे तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जहाँ पे हमने देखा था फ्राइडे के दिन मार्केट जैसे ही गिरा, निफ्टी फिफ्टी का जो पोजीशन है मतलब आरएसआई इंडेक्स है वो एकदम से जो कि ओवरसोल्ड तो नहीं पहुंचा, बट एटलीस्ट यहाँ पे जो कि वीक जोन के आसपास पहुंच चुका है थर्टी सेवन पॉइंट सेवन जीरो। ऐसे में दोस्तों इसके पहले भी हमने देखा था दिसंबर की लास्ट वीक पे जब मार्केट के अंदर कमजोरी या गिरावट हुआ था, कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास सपोर्ट मिला था। कौन सा लेवल? ये लेवल हो गया आपका सत्रह हज़ार आठ सौ। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो कि दिसंबर की लास्ट वीक पे हमने देखा था वो लेवल पर तो सपोर्ट मिल जाएगा। इनकेस अगर गैप ओपनिंग दिया तो निफ्टी के लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग होगा अठारह हज़ार के ऊपर फिर, फिर से अपने आप को सस्टेन करना, क्योंकि जब हमने देखा अठारह हज़ार के नीचे निफ्टी फिफ्टी आया, कहीं ना कहीं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया। जैसे कि आप देख सकते हो दिसंबर पे नीचे आया था, फिर ऊपर रिकवर हुआ, फिर कहीं ना कहीं वहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करने के साथ साथ फिर से अठारह हज़ार के नीचे आके लास्ट डे काफ़ी नीचे जाके क्लोजिंग दिया। तो एक तो ऊपर की तरफ देखिए, नीचे की तरफ लेवल तो हमने समझ गया सत्रह हज़ार आठ सौ, उसके बाद सीधा सीधा सत्रह हज़ार पाँच सौ। बट ऊपर की तरफ सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी फिफ्टी को इमीडिएटली इसको जाना चाहिए ही चाहिए, वो अठारह हज़ार का लेवल। उसके ऊपर की अगर हम बात करें अठारह हज़ार दो सौ पचास, जो कि इसके पहले भी मैं आपको बहुत बार बोला था, ये दो लेवल सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी फिफ्टी के लिए, ठीक है। ये इमीडिएट टारगेट लेवल भी आप बोल सकते हो, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था कहीं ना कहीं अठारह हज़ार पे बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया था, रेजिस्टेंस किया था, बहुत बार यहाँ पे सपोर्ट भी मिला था, तो जिस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है निफ्टी फिफ्टी के लिए। बट साथ ही साथ बैंक निफ्टी भी यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी के अंदर सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, बैंक निफ्टी का है। तो बैंक निफ्टी अगर साथ दे दिया कल, अगर बैंक निफ्टी का जो इमीडिएट टारगेट रहेगा तैंतालीस हज़ार के ऊपर अपने आप को फिर से वहाँ पे सस्टेन करना, मतलब मैनेज करना, कैसे भी करके अगर तैंतालीस हज़ार के ऊपर कल निकल गया बैंक निफ्टी तो उसमें उस केस में दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के अंदर भी एक बहुत पॉजिटिव जो कि बोल सकते हो कि तेजी आ सकता है, ठीक है। बाकी देखना यह है कि कल कैसा रिस्पॉन्स करता है मार्केट, मार्केट के ऊपर भी बहुत कुछ डिपेंड करेगा, अलग अलग शेयर के ऊपर बहुत सारे कंपनीज अपना रिजल्ट प्रेजेंट करेगा, उसका अपडेट मैं आपको दे दूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो के पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।